अप्टेक कंपनी पर इतनी महरबानी क्यों एलजी एड्मिस्टेशन और क्या रिष्टा कहलाता अप्टेक कंपनी का कोई हमदर्द नहीं फिर कौन हमदर्द जो उन्मे लगातर उन पर रहा है जो हमदर्द है उससे पूछो ना में हमदर्द नहीं हूं वही तो कहता हूं कि मुपर्दान मंत्री जी का एकिन आ रहा है कि ब्रश्टाचार से मुक्त करना है जो देश हमारा जमू कश्मीर वही तो कह रहे फिर ब्रश्टाचारी कंपनी को किस पर हाथ किसका आता है ब्रश्टाचारी कंपनी के सर पर कोना जो ताना शाही कर रहा है सर यह हजारों युवा कि कह लड़काना चाहिए जो घरीब लोगों के साथ धोखा धड़ी करते हैं जो इमानदार और मेनत का शावरे नौजवानों के साथ धोखा धड़ी जाल साजी बैमानी गद्धारी करेगा उसको प्रट काना चाहिए आप पर भी किया किसी का दुखा नब पूचेंगे कि ट्वीट आया था यूवाव ने काफी सरा उस ट्वीट को मेरी बात सुनिये मेरे मन की बात यह रविंदर रहना टाइगर टाइगर क्या बात करती हो टाइगर ट्वीट किया इसके कहने पर नहीं किया इससे बड़ा ट्वीट किया है मुझे सामने बोल रहा हूं वही तो कह रही हो डिलीट क्यों बता दीजिए क्यों किया आप तो यूवाओं के इंस्पिरेशन है यूव आपसे उमीद रखते हैं यूवाने बलके जनता गरती हो तो कहते हैं आने वाला सियम अमर रविंदर रहना जी होने चाहिए एक बात बोलू है दो दो बोली आप से सुन रही है दो दो बोली एक के साथ एक फ्री देखो जहां तक इमानदारी की बात है ना हम फक्ड़ हैं गरीब हैं सादू सन्यासी टाइप हैं योगी टाइप हैं लेकिन किसी के घर से दो रोटी मंग के खा लेंगे बरश्टा चारियों को किसी सूरत पर नहीं बख्षेंगे को चाल साजी निकाल लिए बार फैंकिनों काला बजारी करने वालों को जेल की सलाखों के बीचे बंद करूगा तब होंगे जब होंगे युवां का बेड़ा गर्क ना हो रहा है यह हो जाएगा नहीं होगा किया रिष्टा कहलाता है